जी स्क्रीन होपफुल होपफुली जी जी अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक जो है हमारा है इंटरव्यू, और इंटरव्यू के लिए जो है आज लोग हम सब सब यहाँ पर जमा हुए हैं। होपफुली मेरी आवाज़ सारों को आ रही होगी। अच्छा जी, इंटरव्यू के अंदर जो सबसे पहली जो चीज़ है जो मैटर करती है जाने से पहले, वो आ जाती है ड्रेसिंग आपकी, ठीक है। ड्रेसिंग जो होती है वो आप करते हो बहुत तरीके के साथ, क्योंकि आप एज अ ऑफिसर वहां पर जा रहे हो, ऑफिसर बनने के लिए वहां पर जा रहे हो, आपने अपने आपको सेल करना है वहां पर कि जी मैं, मुझे ड्रेसिंग सेंस पता है, अगर कल कोई इंटरनेशनल मीटिंग होगी तो मुझे पता है कौन से कपड़े पहन के जाने हैं ताकि अगले वाले बंदे को जो है मुझसे बात करते हुए कंफर्टेबल फील हो। मिसाल आप पाकिस्तान की तरफ से मिलिट्री अटैची बन जाएं और आप जाएं किसी जगह पर, एक मिनट ये दो मैसेज है, आवाज़ नहीं आ रही, अ, बाकियों को आ रही है या सैयद अली अकबर? आप अगर इसको रिज्वाइन एक बार करें शायद आना शुरू हो जाए आवाज़। अच्छा, तो आप मिलिट्री अटैची के तौर पे जा रहे हैं, एक मिनट। अच्छा, आप मिलिट्री अटैची के तौर पे जा रहे हैं और अगर आपकी ड्रेसिंग ही प्रॉपर नहीं है तो आप पाकिस्तान की भी नाक कटवाएंगे और अपनी तो खैर कटवाएंगे ही, आपका मजाक बन जाएगा। आपने देखा होगा अक्सर हमारे जो पॉलिटिशियन है वो गंदी गंदी टाइयां पहन के चले जाते हैं, बाद में उनकी मीम बन जाती है। तो आपको जब वो अफसर भर्ती करते हैं, अ, अली अकबर मैंने आपसे कहा रिज्वाइन कर लें। अच्छा, तो आप वहां पर जब जाते हैं इंटरव्यू देने के लिए तो बेसिकली आप ये चीज़ उनको बता रहे होते हैं कि भाई मैं इस कैपेबल हूँ, मुझे ड्रेसिंग सेंस मौजूद है मेरे अंदर, मुझे पता है किस तरह के कपड़े पहनने हैं, जब किसी से मिलने के लिए जाते हैं तो किस तरह की जो है ड्रेसिंग होनी चाहिए। अब ये सामने आपको एक स्मार्ट कैजुअल के नाम से जो है ड्रेस कोड के नाम से एक पिक्चर नजर आ रही होगी। मैं इसको अलग से भी खोल लेता हूँ, मैं सबको एडमिट कर लूँ, वेट प्लीज, एडमिट ऑल, इधर ही आ जाते हैं जी। ये आपको ये एक पिक्चर नजर आ रही है जो राइट हैंड पे आप देख रहे होंगे स्मार्ट कैजुअल के नाम से। अच्छा, इनमें जो खास चीजों का ख्याल आपने रखना है कि कोशिश करें कि जो, जो अगर आप स्मार्ट कैजुअल आपके पास कोट नहीं है, ठीक हो गया, तो अभी फिलहाल मैं स्मार्ट कैजुअल का बता रहा हूँ, कोट नहीं बता रहा, ठीक हो गया। तो इसके अंदर आपने जो है जो शर्ट है वो एक कलर की हो, चेक वाली शर्ट ना हो, ज्यादा बेहतर है। और जो है पैंट है वो भी एक प्रॉपर कलर की हो और वो आपस में कंट्रास्ट हो या उनकी मैचिंग हो, ठीक हो गया।
कंट्रास्ट ये होते हैं कि जैसे ब्लू के ऊपर ब्राउन कलर जो है वो थोड़ा सा उठता है, ठीक है, और इस तरीके से जो है मतलब वो डिफरेंट टाइप के कंट्रास्ट बनते हैं। एक कलर जो है वो दूसरे के ऊपर अगर आप पहनते हो तो बहुत उठता है, बहुत अच्छा लगता है। और मैचिंग ये होता है कि अगर आपने हल्के ब्लू रंग का जो है वो टी शर्ट पहनी है और तो आप जो है एक थोड़ा सा तेज ब्लू कलर की आप पैंट पहन लें, तो ये एक किस्म की मैचिंग हो गई, ठीक है। तो आपने अगर आपके पास कोट नहीं है, आप स्मार्ट कैजुअल में जा रहे हैं, तो आपने पहले तो ये कि दो कलर का ड्रेस रखना है, उसके अंदर कंट्रास्ट या मैचिंग का आपने खास ख्याल रखना है। अली अकबर आप रीज्वाइन कर लें प्लीज। अच्छा जी, आपने एक चीज ये रखनी है ख्याल कि ये दो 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 कलर हो, ये कोई बीच में चेक वेक या इस तरह का ना हो। प्लस इसमें आप देखें ये जो यस ठीक है, जिसने ये इसको हाईलाइट किया है थैंक यू. ये इसके अंदर आप ये देखेंगे कि ये जो कॉलर है वो अंदर का डिजाइन कलर कोई और है, तो ऐसी शर्ट ना हो, ठीक है। अंदर का जो कलर है वो भी वही हो, यानी एक ही टाइप के कपड़े से शर्ट बनी हो और एक ही टाइप के कपड़े से जो है आपकी पैंट बनी हुई हो। ये पहले मैं बॉयज का बता रहा हूँ, फिर साथ ही मैं खवातीन का बताऊंगा, ठीक हो गया। देन उसके बाद आपने क्या करना है कि आप ड्रेस शर्ट पहनेंगे, आपने वो कैजुअल वाली जो सॉरी ड्रेस पैंट पहनेंगे, कैजुअल पैंट नहीं पहननी है आपने, ठीक हो गया। ड्रेस पैंट होगी प्रॉपरली, जिसके आगे से क्रीज प्रॉपर बनी हुई होगी, क्रीज वो जो होती है इस तरीके के साथ बनती है, ठीक है, वो प्रॉपर बनी हुई होगी। देन आपके जो बटन है, बटन वाली जो ये पूरी पट्टी है, और इसके साथ में जो हमारे पास ये नीचे बेल्ट आता है और नीचे जो एक जिप की जो फ्लाई की एक जो एक लाइन बनती है, ये सारी चीजें आपस में अलाइन होनी चाहिए। ये ना हो कि बेल्ट आधा इस तरफ जा रहा है, बेल्ट का बक्कल जो है ना वो साइड पे जा रहा है, फ्लाई एक तरफ है और टी शर्ट एक तरफ है, ठीक हो गया। और ये इस चीज का आपने खास ख्याल रखना है, ठीक है। देन उसके बाद आपने कोई चीज फालतू में आपकी शर्ट हर जगह से बाहर निकली हुई ना हो, आप अपनी मैच की शर्ट लेकर जाएं, अगर वो उस मैच की नहीं है तो अम्मी बहन भाई या खुद उसको थोड़ा सा टांके लगाकर उसको थोड़ा सा छोटा कर लें, ठीक है। अब मैच की शर्ट हो, बहुत ज्यादा बाहर निकली हुई ना हो, ठीक है। देन उसके बाद आपने क्या करना है कि जो आपका बेल्ट और शूज हैं ये मस्ट बी सेम कलर, एक ही कलर के होने चाहिए आपका बेल्ट और आपके शूज, ठीक है। आपने बेल्ट पहनना है तो भी आपका जो अगर बेल्ट आपने ब्राउन पहनना है तो कलर भी जो आपके शूज हैं वो भी ब्राउन होने चाहिए, लेकिन वो साथ में कंट्रास्ट भी होते हों, ठीक है। अच्छा, अगर आपने ब्लैक है, मैं प्रेफर ये करूंगा कि आप लोग ब्लैक ही पहन के जाएं, ब्लैक बेल्ट और ब्लैक शूज पहन के जाएं, ठीक है। तो पहली चीज होगी ड्रेस। ड्रेस के ऊपर किसी का कोई क्वेश्चन हो तो मुझे अभी हाथ खड़ा करके बता दे। अगर ड्रेस पे किसी का कोई क्वेश्चन नहीं है तो हम नेक्स्ट चलते हैं। एक मिनट में मैसेज देख लूं। सर ये वीडियो यूट्यूब पर आएगी ना? यस आएगी।
अच्छा जी, ये आ, आपको ड्रेस की सारी समझ आ गई, थैंक यू, किसी ने कोई क्वेश्चन नहीं किया। मैं अभी नेक्स्ट चीज पे जाता हूँ। अच्छा जी, नेक्स्ट चीज आ जाती है कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस के अंदर जो है आपका जो कॉन्फिडेंस है ना वो एक
जी।
डिपेंडेंट वेरिएबल है। आप प्लीज आमिर अपना वो म्यूट कर दें। जो जो आपका जो जो कॉन्फिडेंस है ना वो है आपका डिपेंडेंट वेरिएबल। वेरिएबल किसको कहते हैं? वेरिएबल ऐसी चीज को कहते हैं कि जो चेंज हो सके, ठीक है। मिसाल के तौर पर मैं, मेरा नाम मुदस्सिर है, ये वेरिएबल नहीं है क्योंकि मुदस्सिर कभी भी चेंज नहीं होगा, ठीक हो गया। मेरे जो सरनेम है वो है इकबाल है, तो वो कभी चेंज नहीं होगा। वेयर is जो ख़वातीन का अगर नाम है तो अगर उसने रखा हुआ है फातिमा शहजाद रखा हुआ है तो वो चेंज होगा शादी के बाद, तो फातिमा कोई भी हो सकता है, तो इनका सरनेम वेरिएबल होता है। लेकिन इस्लाम में जो मुझे पता है कि खातून को अपना नाम चेंज नहीं करना चाहिए, वा, वालिद के नाम के साथ ही हो हमेशा के लिए, तो ज़्यादा बेहतर है। यार आप अली अकबर आप रीज्वाइन क्यों नहीं कर लेते? कोई अली अकबर को प्लीज मैसेज करके कह दे कि रीज्वाइन कर ले, उसको आवाज़ पता नहीं क्यों नहीं आ रही। अच्छा, तो अभी क्या हुआ कि जो खवातीन का जो सरनेम होता है वो वेरिएबल होता है, चेंज हो सकता है, ठीक है। तो जो भी चीज़ है जो चेंज हो जाए उसको आप कहते हो वेरिएबल, ठीक है। इसी तरह कॉन्फिडेंस जो है वो किसी जगह पर आप अपने किसी छोटे से बात कर रहे होते हो तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल और होता है, आप किसी बड़े से बात कर रहे होते हो तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल और होता है, आप किसी अमीर से बात करोगे तो और होगा, आप किसी गरीब से बात करोगे तो और होगा, ठीक है। ये नेचुरल है, आप चाहे कितने भी अच्छे हो लेकिन होता है ये, सही है। तो जो जो कॉन्फिडेंस है दैट इज अ वेरिएबल, ठीक है, वो चेंज होता है और वो डिपेंडेंट वेरिएबल है। डिपेंडेंट का मतलब ये होता है कि वो किसी एक चीज पे डिपेंड करता है, यानी कोई एक चीज अगर ठीक होगी तो वो भी ठीक हो सकता है और कोई एक चीज गलत होगी तो वो भी गलत हो सकता है, ठीक है। यानी उसकी अपनी कोई वो नहीं है। जैसे आपके सामने कोई बड़ा बैठा हुआ है, ठीक है, तो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो उस हिसाब से हो जाएगा, डिपेंड कर रहा है ना। अगर आपके सामने कोई छोटा बैठा हुआ है तो आपका कॉन्फिडेंस उस हिसाब से हो जाएगा, डिपेंड कर रहा है ना, वो उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, जो सामने वाला है उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो इस तरह के जो इनिशियल टेस्ट का इंटरव्यू है इसके अंदर आपका जो कॉन्फिडेंस है वो डिपेंड करेगा amount of knowledge you have, आपकी तैयारी कितनी है। इन शॉर्ट लैंग्वेज में छोटी सी मतलब अगर मैं उसको बताऊं तो आपकी तैयारी कितनी है। अच्छा, एक चीज मैं जो है भूल गया कि मैंने मेल की ड्रेसिंग बता दी, अब जो बच्चे हैं बच्चियां हैं उनकी भी मैं ड्रेसिंग बता देता हूँ, लड़कियों की भी वेट में बताता हूँ।
अच्छा जी, मैं आपको ये शेयर कर देता हूँ, आप ये ज़रा देख लीजिएगा। मुझे कोई बैड कमेंट नहीं चाहिए काइंडली, अगर कोई इस तस्वीरों को देख के बैड कमेंट करेगा मैं उसको आउट कर दूंगा। रिस्पेक्ट का लेवल कहीं पे भी नहीं गिरना चाहिए। आप अफसर बनने जा रहे हो, छिछोरे बनने नहीं। अच्छा जी, अब आ जाते हैं एक पिक्चर को अगर मैं ले लूँ यहाँ से इंटरव्यू के हिसाब से, मैं इस पिक्चर को लेता हूँ। आप ये देखिएगा लेफ्ट साइड पर आपको पिक्चर सही नजर आ रही है। होप आप सबको स्क्रीन शो हो रही होगी, अगर ना हो तो आप मुझे मैसेज में बता दीजिएगा। अच्छा, अब इसने क्या किया कि इस खातून ने मैक्स दो कलर का ड्रेस पहना हुआ है, ठीक है, मैक्स इसने, इस लड़की ने दो कलर का ड्रेस पहना हुआ है। तो खवातीन भी जब इंटरव्यू के लिए जाएं, ठीक है, वो हिजाब लेती हैं तो हिजाब कंट्रास्ट का या मैचिंग का होना चाहिए। आप अच्छी जानती हैं कंट्रास्ट और मैचिंग का क्या सीन है। और मैक्स आप जो है दो या तीन कलर, एटमोस्ट तीन कलर से ज्यादा की ड्रेसिंग आप ना करें। इसमें लड़की ने कहा कि उसने बंद शूज नहीं पहने हुए, आपको नेसेसरीली बंद शूज पहन के जाने हैं, चाहे वो पंपी स्टाइल हो, अब वो आपके जितने भी स्टाइल होते हैं मुझे उनके बारे में इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन आप इस तरह की चप्पल में नहीं जाएंगे। आपके जो शूज़ हैं वो बंद होने चाहिए। फालतू की जो कढ़ाई लिखाई विखाई इस तरह की जो चीज़ें हैं वो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। प्रॉपर एक, एक या दो या मैक्स तीन कलर का ड्रेस हो आपका, ठीक है। तीन कलर भी मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, दो ही का हो तो ज़्यादा बेहतर है। आपस में सही उसका कंट्रास्ट हो या उसकी मैचिंग हो, बंद शूज हो आपके, ठीक है। अगर ऊपर आपको कोई वेस्ट कोट, कोट जो ये नॉर्मल मेन, मैन कोट होता है उस टाइप का कोट मिलता है, वो आप वो वाला कोट पहन लीजिए, ठीक है। और अगर आपको कोई और इस तरह की कोई अपर मिलती है, ये मैं खातून का जो जिसने ड्रेसिंग की हुई है, इसमें भी आप देखें जो पिक्चर है इसने वो बंद शूज नहीं पहने, बाकी चीज ओके, लेकिन इसने शूज बंद नहीं पहने हुए, ठीक है, वो शूज सैंडल टाइप पहने हुए। आपको नेसेसरीली बंद शूज ही चाहिए। ये देखें, ये एक और पिक्चर है, इस तरह का भी आप कर सकते हैं, this is acceptable. लेकिन ये जो इसने गले में वो एक क्रॉस डाला हुआ है वो आप नहीं डालोगे, ठीक है। प्रॉपर एक चीज होनी चाहिए, लेकिन ये इस तरह का बेहतर है। ऊपर अगर आप स्कार्फ ले लें एक तरह का, ठीक है, तो ये एक चीज रखें कि एक कलर का हो तो वेल एंड गुड, और उसके मैचिंग के बंद शूज हों, ठीक है। दो कलर का हो तो भी बहुत बेहतरीन है, ठीक है, और बंद शूज हों, चाहे वो आप हील वाले पहने, वो हील वाले बहुत ज्यादा हील वाले नहीं होने चाहिए, नॉर्मल हील वाले, ठीक है, वो जो एक मोटी सी हील होती है वो उस टाइप के, और बंद शूज हों। और अगर ये नहीं है आपका तो फिर जो है आप कोई तीन कलर का यानी स्कार्फ आपने किसी और मैचिंग कलर का ले लिया हुआ है, ठीक है, तो भी बेहतरीन है। लेकिन कोशिश करें कि तीन कलर से ज्यादा आपकी जो है ड्रेसिंग ना हो, आपके ड्रेस के अंदर कोई ऐसे फूल बूटे ना बने हुए हों कि जो इंटरव्यूअर है वो उसकी अटेंशन उनकी तरफ चली जाए और वो कोई बात जो है किसी और तरफ ले जाए। ठीक हो गया। तो इन चीज़ों का आपने ख़ास ख्याल रखना है इंटरव्यू के दौरान। सही, ये इंटरव्यू की ड्रेसिंग के दौरान ड्रेसिंग हो गई। आ जाते हैं कॉन्फिडेंस के ऊपर। कॉन्फिडेंस जो है वो मैंने आपको पहले बताया था कि that is a dependent variable, और डिपेंड इंटरव्यू जो ये वाला इंटरव्यू ISSB वाला इंटरव्यू ये किस चीज पे डिपेंड करेगा? This depends only on the amount of knowledge you have. आपने प्रिपरेशन, प्रिपरेशन कितनी की है इसके ऊपर करेगा। ठीक है, इसकी प्रिपरेशन के लिए सबसे बेहतरीन चीज ये है आप अखबार पढ़ना शुरू कर दें। अगर किसी के इंटरव्यू में चार पाँच छः सात दिन हैं तो वो रेगुलरली अखबार पढ़े। अली अकबर आपको आवाज़ हो पा रही होगी, काइंडली म्यूट हो जाए। वो कॉन्टिन्यूसली न्यूज़पेपर पढ़े ताकि आपके करंट अफेयर आपको पता हो। और जो latest what is what who is who की बुक है, अली अकबर प्लीज आप थोड़ा सा म्यूट कर देंगे तो बहुत मेहरबानी होगी। यार ये अली अकबर को आवाज़ नहीं आ रही, thank you. अच्छा, आपने क्या करना है कि जो एक तो न्यूज़पेपर आप पढ़ना शुरू कर दें, दूसरा what is what and who is who ये पूरी पढ़ लें। इसके ऊपर मैं अभी आता हूँ, फिलहाल हमारा कॉन्फिडेंस था। कॉन्फिडेंस आपका इसमें सारे में इस पे करेगा कि आपने जो ड्रेसिंग की हुई है वो कहीं से कोई धागे वागे ना निकले हुए हों, कहीं से कोई फटा हुआ ना हो, कहीं से सही तरीके से जो ना उसकी क्रीज थोड़ी सी गलत ना बनी हुई हो। ठीक है, ड्रेसिंग जब हो जाएगी तो आप समझे फिफ्टी परसेंट आपका जो कॉन्फिडेंस है वो आपको गेन हो जाएगा। Then उसके बाद आपने क्या करना है कि खुद को इस तरीके से कंपोज करना है जैसे ही आप कॉन्फिडेंस है, मतलब उसमें मैंने पहले ही बताया कि डिपेंडेंट वेरिएबल है और आपकी नॉलेज के ऊपर वो बेस करेगा आपका कॉन्फिडेंस। अगर आपकी नॉलेज आपने सही तरीके से तैयारी नहीं की तो आप जितने बड़ी माजे खान होंगे आपका वहां पर जो, जो वो है उसका जो लेवल है उसका कॉन्फिडेंस का वो जीरो पे आ जाएगा, वो नीचे गिर जाएगा। ठीक होगा, इसलिए तैयारी बहुत अच्छी करें। कॉन्फिडेंस आपका तभी आएगा जब आपको पता होगा आपको आता है। बाकी लोग आपको कहेंगे कि जी आप इंटरव्यू देने जाओ तो आप समझो जैसे आप अपने अब्बू से मिल रहे हो, अपने भाई से मिल रहे हो। भाई कोई अब्बू भाई नहीं होता है प्रोफेशनल लाइफ में। आपकी तैयारी अच्छी है और आपने अपने आप को जाकर बेचना है। मतलब आर्मी के लिए इस टाइम प्रोडक्ट क्या है, दुकान पे आप जाते हैं ना तो दुकान वाले आपको बेच रहे होते हैं ना। ठीक है, हमजा क्या हुआ आपको, आपने मुंह बनाया अली हमजा, आवाज जी रीज्वाइन कर लें अली हमजा।
ठीक है, आपने अपने आप को ना, वो एक किस्म की मंडी है, उस मंडी के अंदर आपने, अगर आपने कोई गांव में रहता तो वो गया होगा गांव के अंदर ना वो भैंस बकरियां वगैरह खरीदने के लिए, ठीक हो गया। तो आप क्या करते हो कि बकरी जो साफ सुथरी आपको नजर आती है आप वो खरीदते हो। खवातीन या आप लोग कपड़े अपने खरीदने गए होंगे तो आप कौन सा कपड़ा खरीदते हो? वो वाला कपड़ा खरीदते हो जो आपको अच्छा लगता है, या सूट उस तरह का खरीदते हो जिसमें जो आपकी सारी जरूरतें पूरी करे, आपको अच्छा लगे, आपका फाइनेंशियली आपके एक्सेप्टेबल हो कि हाँ यार इतने पैसे में दे सकता हूँ। तो वो जो इंटरव्यू रूम है वो एक मंडी है, एक मार्केट है, और मार्केट के अंदर, हाँ मैं इंग्लिश का बताता हूँ, मार्केट के अंदर आपने अपने आप को बेचना है, ठीक है। उनको एक ऑफिसर चाहिए, ठीक है, एक रिफाइन, एक अच्छा ऑफिसर चाहिए जिसके पास नॉलेज हो इस तरह की कि कल उस ऑफिसर को मिलिट्री अटैची बनाकर अमेरिका भेजा जाए तो वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करे और वहां पर वो कोई बोंगी ना मारे, जैसे हमारे सियासतदान मार रहे होते हैं बाद में उनकी मीम बन रही होती है, ठीक है। इसलिए किसी भी वैसे बंदे को नहीं रखेंगे कि जो बोंगियां वोंगियां मारने वाला हो। तो इंटरव्यू रूम इज अ मंडी, आपने उसके अंदर से पूरा खौफ निकाल दो, आपने बोलो कि आप जो है इस टाइम मंडी में जा रहे हो और आप प्रोडक्ट हो, आप खुद को बेचोगे और सामने खरीदने वाला बैठा हुआ है और आपने उसको खुद को बेचना है, आपका कॉन्फिडेंस खुद ब खुद आ जाएगा। अच्छा, अब जो खरीदने वाला है वो क्या चीजें आप में देखेगा? उसने आप में ड्रेसिंग देख ली, आप में वो फिर देखेगा नॉलेज, ठीक है, मैंने कुछ पॉइंट और शॉर्ट डाउन किए हुए वो, हाँ, फिर वो आपके अंदर देखेगा नॉलेज, फिर आपके देखेगा एटिकेट्स, इंटरव्यू रूम के एटिकेट्स होते हैं, वो आप एटिकेट्स उसके नेक्स्ट टाइम। यार अली अकबर आप बहुत तंग कर रहे हो यार, काइंडली आप म्यूट हो जाएं या फिर आप छोड़ दें, आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगी, आप म्यूट भी नहीं करते। अच्छा, तो जो जो इंटरव्यू रूम के जो एटिकेट्स हैं, ठीक है, वो मैटर करेंगे। मैं एक मिनट आपको बता देता हूँ इंटरव्यू। यार I am sorry यार, I have to remove you, आपकी आवाज जो है ना वो तंग कर रही है हमें। अच्छा एक मिनट, मैं आपको इंटरव्यू रूम के एटिकेट्स बताता है बताता हूँ। हाँ जी, तो यार ये डिस्ट्रैक्शन हो जाती है एकदम एकदम सारी चीजें जो ना दिमाग से निकल जाती हैं। अच्छा, अब क्या हुआ कि आपके लिए आपने कॉन्फिडेंस को किस तरीके से लिया कि आपके लिए एक मंडी है, मंडी में आप जा रहे हैं और आपने खुद को बेचना है, और जो खरीदार बैठा हुआ है वो आपकी ड्रेसिंग देखेगा, वो आपकी नॉलेज देखेगा, वो आपके इंटरव्यू रूम में बैठने के जो है वो सारे तरीकेकार देखेगा। बार्गेनिंग का वर्ड सुना है? बार्गेनिंग जो हम दुकानदार से करते हैं कि नहीं यार पांच रुपए में दे दे, वो कहता है नहीं यार मैं छह में ही दूंगा, ठीक है, तो वो बार्गेनिंग स्टेज है एक जगह पर, ठीक है, आपने खुद को बेचना है।
यार ये अभी मुबशर इस तरह क्वेश्चन ना पूछो, मैं बाद में बता दूंगा। आपको आवाज फिलहाल आ रही है तो ये सारे क्वेश्चन आपको मुझे व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हो। आपने वहां पर खुद को बेचना है, वो बार्गेनिंग का रूम है, आप बार्गेन कर रहे हो अपने बारे में, ठीक है। आप उसको बता रहे हो कि यार मैं इतने टाइप का हूँ, मैं ये ये कर सकता हूँ, मुझे इतने में यानी मुझे अफसर रख लो, ठीक हो गया। वहां पर एक ही कीमत है कि आपने उसको खुद को अफसर रख लेना है, खुद को अफसर रखने के लिए आपने कन्विंस करना है, ठीक है। तो आपने एक तो जनरल नॉलेज आपने अपना अच्छा इकट्ठा करना है, ड्रेसिंग आपको मैंने बता दी, ड्रेसिंग के बाद मैं आपको भी बताऊंगा, मैं नॉलेज और उस पे उन चीज़ों पे मैं आता हूँ, उसका अलग से टॉपिक लिखा हुआ था उस पर मैं आता हूँ। जो हमने अभी कर ली ड्रेसिंग, हमने कर लिया कॉन्फिडेंस, हमने अभी आ रहे हैं हम उसके एटिकेट्स, एक रूम के अंदर के आपके एटिकेट्स कैसे होने चाहिए। मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, आपको काइंडली नजर आए तो बताइएगा। जी, आपको होप स्क्रीन नजर आ रही होंगी, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले आ जाता है पॉइंट, जो इंटरव्यू रूम है उसके अंदर आपने एंटर करना है, उसके अंदर आपने जाना है, ठीक है। तो वो प्रॉपरली आप नॉक करके इजाजत लेकर और हल्के से अपने पीछे जो दरवाजा होगा उसको बंद करना है। इजाजत आप मैं कम इन सर, उर्दू में भी कह सकते हैं सर जनाब मैं के अंदर आ सकता हूँ, ठीक है। उर्दू बोलें फिर पूरी बोलें, फिर सर नहीं, फिर जनाब होगा, जनाब क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, ठीक हो गया। अच्छा, तो ये परमिशन लेकर आपने एंटर पहले हल्का सा नॉक करना है, प्लीज कम इन, आपने आना है, अपने पीछे के दरवाजे को इतने आसान आराम से बंद करना है कि वो बंद भी हो जाए और आवाज भी ना आए। फिर सिटिंग डाउन, जब तक सिटिंग डाउन का मतलब सीधा सा होता है कि पहले आप एंटर हुए, एंटर होने के बाद सिटिंग डाउन ये कि आपने लेफ्ट से एंटर होना है और राइट से उठना है, ठीक हो गया। तो सिटिंग डाउन सिंपल सा है कि जब तक वो बंदा आपको कहे ना कि बैठो, आपने नहीं बैठना, ठीक है। सीट के बराबर में आपने खड़े हो जाना है। खड़े हुए, मैं कहा जी बैठो, लेफ्ट से आप बैठोगे और राइट से आप उठ जाओगे, सिटिंग डाउन हो गया। इनसाइड द रूम, अच्छा अब वो कह रहा है stand and erect and good posture. अच्छा, इनसाइड द रूम क्या है कि अगर आप खड़े भी हैं तो दोनों पांव पे खड़े हो, सही है। एक कहते हैं ना बावकार तरीके से, फालतू में हाथ सीने पे बांधे हुए ना हो, एक टांग पे ना खड़े हो। उस टाइम अगर कहीं खारिश हो भी रही है तो उसको होने दें, उसको कहें कि मैं अभी आपको खुजाने वाला नहीं हूँ, ठीक हो गया। तो खारिश वारिश ना करें इससे, यानी कि आपका जो पोस्चर है वो ऐसा ना लगे कि यार थोड़ा सा ऑकवर्ड लग रहा है, बुरा लग रहा है, ठीक है। और प्रॉपरली सीधा खड़े हों, या टेढ़े या किसी को स्टाइल देकर या अपने कपड़े दिखाने वाले स्टाइल से ना खड़े हों, ठीक है। फिर है what are when lean. अच्छा, ये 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 चीजें आ गई, आपने एंटर इजाजत लेके होना है, आपने बैठना किस तरीके से, आपने रूम के अंदर अपना बैठना भी जो है वो अगर आपने पीछे कुर्सी के ऊपर टेक लगा के बैठना है तो इतनी इतना हो कि वो आप लेटे हुए ना लगे कुर्सी पे, अगर कुर्सी पे लेटा हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा पीछे हो जाए, रिलैक्स होकर बैठे, बैठे रिलैक्स होकर, खुद के जिस्म को अकड़ाना नहीं है फालतू में, रिलैक्स होकर बैठें, बट बैठें बावकार तरीके से, आधे लेटे हुए कुर्सी पे ना हो, ठीक हो गया। फिर ये आपका जेस्चर पोस्चर, खड़े हो तो प्रॉपर खड़े हो, एक टांग पे ना खड़े हो, चलें तो पाँव की आवाज ना आए, पाँव घसीट के नहीं चलना, पाँव जो है प्रॉपर वन टू थ्री जिस तरीके से उठाकर हम लोग जा रहे होते हैं उस तरीके से करना है। ये चीजें बहुत नोट होंगी। आप वहां पर बकरे हैं और जिस बकरे के दो दांत नहीं होंगे वो नहीं बिकेगा, मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक हो गया। आपको वो कसाई हैं, वो आपको खरीदने वाले हैं, और ये कसाई हैं या जो भी हैं, उन्होंने आपको पालना है, जो भी करना है, आपकी जो छोटी छोटी चीजें हैं ये नोट होंगी। हम कुर्बानी के लिए बकरा लेने जाते हैं, उसका एक सींग थोड़ा सा ऊपर से खराश भी लगी होती है तो हम उसको छोड़ के आ जाते हैं। सेम गोज, आपको एक एक चवन्नी पे भी, जो एक छोटी से छोटी डिटेल पे भी आपको बहुत ज्यादा गौर करना पड़ेगा, वरना वो लोग, वो उनको ऐसा बकरा चाहिए जो बिल्कुल भी कहीं पे जख्मी ना हो, बकरा या बकरी, ठीक है, जेंडर खुद ही एडजस्ट कर लीजिएगा जो आपकी जेंडर उस हिसाब से। उनको ऐसा चाहिए कि जो प्रॉपर उनकी कुर्बानी के हिसाब से प्रॉपर हो, ठीक है। फौजी कुर्बानी के लिए जा रहे होते हैं ना नॉर्मली, तो अल्लाह पाक किसी कटे फटे की कुर्बानी कबूल नहीं करता है, ठीक है। तो आपने ये चीज अपने माइंड में रखनी है। आप अगर पाँव घसीट के चलेंगे ये पॉइंट भी नोट होगा। आपका कहीं पे कोई कपड़े के ऊपर जो है ना कोई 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 निशान लग गया आते हुए, ठीक है, वो पॉइंट भी नोट होगा, ठीक है। ये मैं सारी चीजें आपको बता रहा हूँ, तो इनका बहुत ज्यादा ख्याल रखना। अच्छा जी, हमने कर ली ड्रेसिंग, हमने कर लिया कॉन्फिडेंस, हमने कर लिया रूम के एटिकेट्स। अच्छा जी, अब आ जाते हैं हम जनरल नॉलेज पे। ये दस मिनट में मीटिंग खुद ब खुद बंद हो जाएगी, तो सारे लोग इसी लिंक पर दोबारा रीज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जूम मीटिंग का चौबीस चालीस मिनट का टाइम होता है, सारे खुद ब खुद रीज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, दस मिनट में खत्म हो जाएगी। अच्छा जी, when exiting the chair do we have to exit from side to back of the chair? ये थोड़ा सा उर्दू में बता दें, आपकी इंग्लिश मुझे समझ नहीं आई। सिंपल यार, एक चेयर है, उसको हल्का सा पीछे खींचे, उसके लेफ्ट साइड से एंटर हो जाएं, राइट साइड से उठकर बाहर आ जाएं, कहानी खत्म। उसके अंदर आपने क्या बैक साइड पे खड़े होने की क्या जरूरत है, बैक साइड पे नहीं खड़े हो, उसके साइड में खड़े हो, लेफ्ट साइड पर जाकर खड़े हो जाएं चेयर के, ठीक हो गया। चेयर के आप लेफ्ट साइड पे जाकर खड़े हो जाएं, बैक पे खड़े नहीं होना, ठीक है। अच्छा, जब वो जाएंगे अंदर, अच्छा ये चीजें होगी। अब आ जाता है जो आपका वहां पर नॉलेज है। नॉलेज आपका स्टार्ट होता है मेरिट, डीमेरिट, स्ट्रेंथ, वीकनेसेस और हैबिट। ये जो पांच चीजें हैं ये अलग अलग हैं, पांच या शायद मैंने छह कही। सर आवाज नहीं आ रही। फ्रॉम सजावल, सजावल आप रीज्वाइन करेंगे प्लीज, एक मिनट। अच्छा, तो आपने क्या करना है कि आपने जो आ, क्या कहते हैं, जो इंटरव्यू है वो आपका इन पांच चीजों से शुरू होगा, मेरिट, डीमेरिट, स्ट्रेंथ, वीकनेसेस और पांचवी है आपकी हैबिट। ये पांचों अलग अलग चीजें हैं।
जो आपकी हैबिट है वो ये है कि जी आप सुबह जल्दी उठ जाते हैं, रात में देर से सोते हैं, या आप कुरान पढ़ते हैं। अच्छा, इसमें छठवीं चीज़ है हॉबीज, ठीक है, या आपकी जो है नमाज पढ़ने की आदत है, ठीक है। तो आदत अपनी अलग से लिख लें। फिर आ जाती है हॉबीज, क्रिकेट खेलना हॉबी है, इंटरनेट सर्फिंग करना हॉबी है, टिकटॉक बनाना हॉबी है, यूट्यूब बनाना हॉबी है, ठीक है, आजकल के हिसाब से उसका फुटबॉल खेलना हॉबी है, ठीक है, ये आपकी हॉबीज है। आपने अपनी आदत देख ली, मेरी आदत क्या है, मैं बहुत तेज बोलता हूँ, मेरी आदत है, मैं बहुत स्लो बोलता हूँ, मेरी आदत है, ठीक है। तो आपने आदत को पहले आइडेंटिफाई करना है, वो लिख लेना मेरी आदतें क्या क्या हैं। ये मैं इंटरव्यू का आपको बता रहा हूँ कि इंटरव्यू के अंदर किस तरह वो आपको फंसाते हैं, ठीक है। आपने पहले अपनी आदतों के ऊपर डाल देना कि हाँ यार आदतें क्या क्या हो सकती हैं, सही है। देन उसके बाद आ जाता है हमारे पास हॉबीज। हॉबीज आप अपनी देख लें जो भी है। अगर कोई बंदा कह रहा है ना क्रिकेट मेरी हॉबी है, उसको क्रिकेट के बारे में फिर हर चीज पता होनी चाहिए, कौन सा वर्ल्ड कप कब जीते, कौन से मुल्क जीता, किस उसमें जीता, ठीक है। एक बंदा कह रहा है कि जी फुटबॉल है मेरी हॉबी, उसको फिर फुटबॉल के ग्राउंड का पता होना चाहिए कितने किलोमीटर लंबा होता है, उसको पता होना चाहिए रोनाल्डो कौन है, उसको पता होना चाहिए फीफा कौन है। फिर जो आप अपनी हॉबी बताएंगे उस हॉबी के बारे में आपको पूरी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, वरना आप अपनी हॉबी बता दें गुल्ली डंडा, और गुल्ली डंडे के भी रूल्स होते हैं वो भी आपको आने चाहिए, क्योंकि वहां पे भी जो अफसर बैठा होगा वो भी किसी जमाने में अपने पिंड में गुल्ली डंडा खेलता होगा, ठीक है, क्योंकि हम सब ने बचपन में गुल्ली डंडा खेला है, पाकिस्तान का ये खेल है, इंडिया का कौमी खेल है गुल्ली डंडा। तो आप लोगों ने अगर अपना जो भी हॉबी बतानी है उस हॉबी की पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए, अदरवाइज आप फंस जाएंगे, आप फंस जाएंगे, आप फंस जाएंगे, मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। इसलिए जो भी हॉबी बताएं, क्रिकेट कोई खेलता है तो क्रिकेट के सारे वर्ल्ड कप सारी चीजें यानी कि पूरे याद कर लें। इससे बचने का तरीका यही है, उसको हॉबी बता दें कि जी मैं बुक बुक रीडिंग करता हूँ, ठीक है जी। वो पूछेगा रिसेंटली कौन सी बुक पढ़ी, बता दिएगा जी मैं रिसेंटली ये वाली बुक पढ़ी और मैं इस टाइप की बुक्स पढ़ता हूँ, तो दो तीन बुक्स के नाम याद हो आपको, सही, लेकिन उसमें भी आपको कहानी याद करनी पड़ेगी। अभी हमारे पास हो गया हैबिट और साथ में हो गया हॉबीज। उसके बाद आ जाता है स्ट्रेंथ और वीकनेसेस। स्ट्रेंथ क्या होती है, एक बंदा इंग्लिश में बहुत अच्छा है, मैथ में कमजोर है, तो मैथ उसकी वीकनेस है और इंग्लिश उसकी क्या है, इंग्लिश उसकी है स्ट्रेंथ, ठीक है जी। एक बंदा कहता है यार मैं जो हूँ, जो अपना क्या कहते हैं, मैं लिखने में बहुत अच्छा हूँ लेकिन पढ़ना मेरा थोड़ा सा कमजोर है, सही है। आपकी हर वो चीज, अच्छा दोबारा रिज्वाइन कर लें।
आपकी हर वो चीज जो आप जिसमें अच्छे हैं that is your strength, और जिसमें आप थोड़े से वीक हैं that is your weakness. सही है, ये मेरिट डिमेरिट नहीं है, ये आपकी खामियां खूबियां नहीं है, ये आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस है। समझ आ रही मेरी बात? हॉबी अलग है, आदत अलग है। नमाज पढ़ना आदत है, वो आपकी वो नहीं है।
अस्सलाम वालेकुम सर, आपको मेरी आवाज आ रही है?
वालेकुम सलाम। आ रही है।
अस्सलाम वालेकुम सर।
समीर, आपकी आवाज आ रही है?
सर ये मैं कह रहा हूँ कि मेरिट में ये लिख सकते हैं कि मैं पांच वक्त का नमाज पढ़ने के लिए पाबंद नहीं हूँ, क्या ये डीमेरिट लिख सकते हैं?
नहीं, मैं बता रहा हूँ, मेरिट डीमेरिट पे आ रहा हूँ। नमाज आपकी आदत से लिंक्ड है।
नहीं।
मैं आपको बता देता हूँ उस चीज में, मैं आपको फर्क बता देता हूँ। अच्छा, आपकी क्या है, हाँ आपकी क्या है हॉबी जो है, ये ये मीटिंग ना चार मिनट में खुद ब खुद खत्म हो जाएगी, सारे इसी लिंक से दोबारा ज्वाइन कर दीजिएगा, ठीक है।
ठीक है। जी जी। जी।
जो आपकी हॉबी है वो आप खुद बनाते हो, ठीक हो गया। जो आपकी आदत है वो आप खुद बनाते हो, ठीक है। आप आज कुरान पढ़ना शुरू कर दो, आपको डेली आदत हो जाएगी। नमाज पढ़ना शुरू कर लो, आपको आदत हो जाएगी, ठीक है। जो आपकी वीकनेस है और स्ट्रेंथ है, अब आप काइंडली इसको वो कर दें, म्यूट कर दें।
जी सर।
आपकी जो वीकनेस है और स्ट्रेंथ है, ठीक हो गया, ये आप खुद इसको अच्छा कर सकते हो। मिसाल एक बंदा कुदरती इंग्लिश में कमजोर है, वो थोड़ी सी मेहनत करेगा, स्ट्रेंथ उसकी ठीक हो जाएगी, ठीक है। जो मेरिट और डीमेरिट, खामियां खूबियां है ना, वो पर्सनैलिटी का पार्ट होती है, उनको हम चेंज नहीं कर सकते। बाकी सारी चीजें चेंज हो सकती हैं। अब आज नमाज आप पढ़ रहे हैं, कल आप पढ़ना छोड़ दें, ऐसा ना कीजिएगा, ठीक है। तो वो आप मतलब आपका कंट्रोल है ना उसके ऊपर, आप नमाज को छोड़ सकते हैं। लेकिन एक बंदा है वो जिद्दी है, अब उसकी पर्सनैलिटी का पार्ट है, अब वो कहीं ना कहीं पे आके वो जिद जरूर करेगा, उस पर थोड़ा बहुत वो कंट्रोल ले लेगा, लेकिन उसको पूरी तरह खत्म नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो पर्सनैलिटी की खामियां, खूबियां और स्ट्रेंथ, वीकनेस, हॉबीज और जो है आपकी हैबिट, इनके अंदर ये फर्क होता है कि बाकी चीजें चेंज हो जाती हैं, ये चीजें चेंज नहीं हो सकती। जो आपकी पर्सनालिटी की खामियां और खूबियां हैं, दे कैंट बी चेंज। तो आपने क्या करना है कि इनको अपने पास लिख लेना है। फिर आपकी जो मेरिट डीमेरिट है, एक बंदा जिद्दी है, एक बंदे को जब काम दे दिया जाए ये उसकी डीमेरिट है, लेकिन उसकी वो एक मेरिट भी बन सकती है। उसको जब आप एक काम दे दो तो उसको पूरे तरीके से करता है, ठीक है, और उसको करके जान छोड़ता है, तो ये आपकी मेरिट हो जाती है। देखा ना, कुछ बंदों की होती है कि यार ये, ये बंदा ईमानदार है, ये बिल्कुल जो है ना टाइम पे आएगा, ठीक है, या ईमानदारी जो है ये हमारी हैबिट है, बंदा दो नंबरी नहीं करना चाहता, नहीं करता, ठीक है, ये हमारी क्या हो जाती है, हैबिट नहीं है, ये हमारी खूबियां हैं, ठीक हो गया। और एक बंदा डिसऑनेस्ट है, डिसऑनेस्ट लिखिएगा नहीं, ये बहुत ही नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। डिसऑनेस्ट की अगर किसी की है तो वो लिखिएगा नहीं, ये बहुत ज्यादा नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इंटरव्यू जाने से पहले अपनी खामियां, खूबियां, आदतें, हॉबीज और उनके बारे में सारी नॉलेज वो अपने पास रख लेनी है, क्योंकि आपको लोग उसी चीज में फंसाएंगे। आपने बता दिया मुझे जहाज उड़ाना पसंद है, वो बोलेंगे जहाज किस रूल से उड़ता है, कब बना था, राइट ब्रदर्स कौन है, राइट ब्रदर्स से पहले इब्ने फ्रंस कौन था, ठीक है, जो एक मुसलमान था जिसने सबसे पहले उड़ने की कोशिश की थी, सही है। तो वो आपसे ये कहानियां सारी पूछना शुरू हो जाएंगे। सो जो भी बताना, choose your word, choose your think carefully. ठीक हो गया, मेरी बात दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, एक मिनट में मीटिंग बंद हो रही है, सारे इसको आ, क्या कहते हैं, इसी लिंक पे जो मैंने लिंक दिया हुआ है उसी से दोबारा रिज्वाइन हो जाइएगा। ठीक हो गया। और जो है फिर इसके बाद मेरिट के बाद फिर मैं अगले नेक्स्ट वाले उस पर जाता हूँ। ये अभी हम कौन सा पार्ट कर रहे हैं, हम ये पार्ट कर रहे हैं नॉलेज का, कि इंटरव्यू में क्या नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। आज हमने ड्रेसिंग की, खवातीन की, मेल की किस तरह की होनी चाहिए, हमने जो कॉन्फिडेंस के बारे में थोड़ी सी बात की, हमने जो है एटिकेट्स के बारे में कि इंटरव्यू रूम में आपके एटिकेट्स क्या होने चाहिए, और हमने जो है जो इंटरव्यू का जो प्रियम्बल शुरू में जो चीज़ें आपने अपने बारे में ठीक करनी है, ठीक है, वो आपने उसके बारे में मैंने आपको बताया कि आप अपने बारे में क्या चीज़ें पहले से प्रिपेयर करके जाएं। ठीक है, तो उसमें के अंदर हमने स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, मेरिट, डिमेरिट, उसके बाद हॉबीज और जो हैबिट्स हैं उनकी बात की। थोड़ी देर में अभी जो है मैं इसको मीटिंग एंड कर रहा हूँ क्योंकि एक मिनट से कम रह गया, खुद ही एंड हो जाएगी। तो आप इसी लिंक से जो लिंक दिया हुआ है दोबारा रिज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, और फिर हम इसके बाद आगे चलेंगे। थोड़ी सी आज मीटिंग लंबी होगी, लेकिन इंशाल्लाह जो बंदा इसको तैयारी कर लेगा उसका इंटरव्यू पक्का पास हो जाएगा इंशाल्लाह। ओके जी, see you next meeting, join इसी लिंक से।
भर दी।